नमस्कार, जैसा कि आप सबको पता है कि निपुण लक्ष्य ऐप में साप्ताहिक अपडेट आते रहते हैं। तो इस बार जो अपडेट आया है उसके अंतर्गत अब हमें बच्चों का आकलन उनके नाम से करना होगा। अर्थात अब आपके बच्चे कक्षावार नाम के साथ इस ऐप में प्रदर्शित होंगे। हमें कक्षा सेलेक्ट करनी है, बच्चे का नाम सेलेक्ट करना है और उसके पश्चात हमें इसका बच्चे का आकलन करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर में जाकर अपने ऐप को अपडेट करना है। वैसे भी हमें इस ऐप को, निपुण लक्ष्य ऐप को वीकली अपडेट करते रहना है, क्योंकि साप्ताहिक इसमें कोई ना कोई अपडेट आता रहता है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे ऑलरेडी इसको अपडेट करके रखा हुआ है, तो सबसे पहले हम इस ऐप को ओपन करेंगे। इससे पहले जब हम इसको ओपन करते थे तो यहाँ पर केवल हमारा साप्ताहिक आकलन ही प्रदर्शित करता था, लेकिन अब आप देखेंगे कि ऊपर आपका सप्ताह का आकलन प्रदर्शित करता है और नीचे आपका पूरे महीने का आकलन शो कर रहा है कि आपने एक महीने में कितने बच्चों का आकलन किया और कितने बच्चे एक महीने में आपके निपुण हुए। तो आइए जानते हैं इसकी आगे की प्रक्रिया। अब हमें अगर बच्चों का आकलन करना है तो इसके नीचे जो नीले रंग से लिखा है विद्यार्थी आकलन, वहाँ पर हम क्लिक करेंगे। जब आप विद्यार्थी आकलन पर क्लिक करेंगे तो आपके बच्चे कक्षावार शो करने लगेंगे। ऊपर तीनों कक्षाएं, कक्षा एक दो तीन शो करेगी और नीचे उस कक्षा के बच्चे। जैसे मैंने यहाँ पे कक्षा एक को सेलेक्ट किया तो मुझे कक्षा एक के सारे बच्चे यहाँ पर शो कर रहे हैं। आप बच्चों के नाम चेक कर लीजिए कि हैं सारे या नहीं। तत्पश्चात जैसे क्लास टू के पर हम क्लिक करेंगे, क्लास टू के सारे बच्चों के नाम एक एक करके यहाँ पर प्रदर्शित होने लगेंगे। आप चेक कर लेंगे सारे बच्चों के नाम हैं या नहीं है। फिर जब हम क्लास थ्री पे क्लिक करेंगे, जैसे ही क्लास थ्री पे क्लिक करेंगे, कक्षा तीन के बच्चे भी हमें प्रदर्शित होने लगेंगे। हम सारे बच्चों के नाम यहाँ पर चेक कर लेंगे कि बच्चों के नाम हैं या नहीं है। वैसे जितने भी बच्चे आपके पोर्टल पे अपडेट होंगे वो सारे बच्चे आपको आपके निपुण लक्ष्य ऐप पर कक्षा एक दो तीन के बच्चे क्लास वाइज यहाँ पर शो करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मेरे कक्षा एक दो तीन के बच्चे शो कर रहे हैं। अब मुझे जिस कक्षा के बच्चों का आकलन करना है, मैंने वो कक्षा सेलेक्ट कर ली। जैसे यहाँ पे मैंने क्लास टू को सेलेक्ट करा तो मुझे क्लास टू के सारे बच्चे यहाँ पर शो कर रहे हैं। अब जिस भी बच्चे का मुझे आकलन करना है, मैं उस बच्चे के नाम पर क्लिक करूँगी। जैसे ही हम यहाँ पर उस बच्चे के नाम पर क्लिक करेंगे, पुरानी प्रक्रिया जैसे कि पहले आता था वही प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। एक कहानी आएगी जिसे बच्चे को निर्धारित समय में पूरा पढ़ना होगा। तत्पश्चात आपके एक छोटा सा पैराग्राफ आएगा, उसके बाद जोड़ के सवाल आएंगे, घटाने के सवाल आएंगे, जिसे बच्चे को दिए गए समय में करना होता है।
तत्पश्चात आपका परिणाम आ जाएगा कि आपका बच्चा किस विषय में निपुण है, किस विषय में निपुण नहीं है, उसको और अधिक प्रयास की आवश्यकता है। इस तरह से हम एक एक बच्चे का नाम सेलेक्ट करते जाएंगे और इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाते जाएंगे। हमारा प्रयास रहना चाहिए कि हम अधिक से अधिक बच्चों का आकलन प्रतिदिन करते रहें, क्योंकि अब यह संख्या वीकली नहीं बल्कि मंथली यानी पूरे महीने में आपने कितने बच्चों का आकलन किया है ये आपके इस ऐप में शो करेगा। यदि कोई आपका ऐप चेक करता है तो उसमें आपने कितना काम किया है वो पूरा शो करेगा। अब जैसे ही आप इस बच्चे का आकलन करेंगे, आप बैक में जाएंगे तो यहाँ कक्षा दो के नीचे आप देखेंगे कि एक हरे रंग का स्क्वायर टाइप का बना हुआ है, ब्लॉक बना छोटा सा, और एक लाल रंग का। हरे में उन बच्चों की संख्या दिखा रहा है जो बच्चे निपुण हो गए हैं, और लाल आपके जो बच्चे निपुण नहीं हुए उनकी संख्या दिखाएगा, और उसके नीचे आपने कितने बच्चों का आकलन नहीं किया है वो प्रदर्शित कर रहा है। अब यदि आपके बच्चों के नाम इस ऐप में प्रदर्शित नहीं हो रहे तो आपको क्या करना है? जैसे ही आप विद्यार्थी आकलन पर क्लिक करेंगे आपका ये पेज खुलकर आएगा। इसमें ऊपर दाईं ओर इस तरीके का एक सर्कल टाइप का निशान होगा। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी कक्षावार बच्चों के नाम शो करने लगेंगे। ध्यान से सुनिए, विद्यार्थी आकलन पर क्लिक करने के पश्चात दाईं ओर ऊपर इस निशान पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे कक्षावार आपके बच्चों के नाम प्रदर्शित करने लगेगा और आप कक्षा सेलेक्ट करिए, अपने बच्चे का नाम सेलेक्ट करिए और उनका आकलन करिए। इस बार एक नया फीचर्स में ये ऐड किया गया है कि आपका विगत माह का जो आकलन होगा वो भी इस ऐप में इस बार प्रदर्शित होगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं कि अक्टूबर के साथ साथ सितंबर माह में आपने कुल कितने बच्चों का आकलन किया है वह भी यहाँ पर शो हो रहा है। तो जल्दी से जल्दी आप अपने ऐप को अपडेट कर लें और चेक कर लें कि आपके बच्चों के नाम शो हो रहे हैं या नहीं शो हो रहे हैं। और जो मैंने प्रक्रिया बताई उसकी सहायता से आप चेक भी कर सकते हैं नामों को, और जिस दिए गए नंबर पर संपर्क करके भी आप अपनी समस्याओं का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि मेरा ये छोटा सा वीडियो है आपको इस नए अपडेट में कुछ उपयोगी सिद्ध होगा, शायद आपको इससे कुछ लाभ प्राप्त हो, इसी आशा से मैंने ये वीडियो बनाया है। धन्यवाद।